हेलो फ्रेंड्स, ये नाश्ता आपने अपने अंदाज में बनाया तो कई बार होगा। आजकल सभी को बिना तेल के नाश्ते की तलाश होती है, तो आज मैं आपके साथ एकदम हेल्दी तरीके से और बिना तेल या कह लो दो बूंद तेल से इस हेल्दी नाश्ते को बनाकर दिखाऊंगी। तो इसके लिए हमने एक पैन या कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डालेंगे हम पानी। पानी मैंने यहाँ पर एक कप लिया है भरकर, और उसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा कच्चा जीरा एक चम्मच, और एक चौथाई चम्मच डालेंगे हम इसमें नमक, और एक चम्मच डालेंगे हम इसमें तेल, कोई भी कुकिंग ऑयल चलेगा। और एक छोटी कटोरी मैंने डाली है धनिए की चटनी की, जो कि हम अपने घर में आम दिनों के लिए बना कर रखते हैं, जिसमें हम सिर्फ धनिया, लहसुन, अदरक वगैरह पीसते हैं, सिर्फ वो नॉर्मल वाली चटनी है। जब इन सारी चीज़ों में अच्छे से उबाल आ जाए तो जिस कप से हमने पानी डाला था उसी कप से हम भरकर यहाँ पर एक कप सूजी का डाल देंगे। सूजी को हम अच्छे से इसमें पानी में बढ़िया से मिक्स दे देंगे और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ रहा है। अब यहाँ पर इस घोल को हमें इस तरीके से गाढ़ा कर लेना है। जो पानी है वो हमारा अच्छे से यहाँ पर सूख गया है और इसको अभी हमें और थोड़ा सा हिलाना मिलाना है। हमें इसको बिल्कुल सूखे आटे की तरह बना लेना है, जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंथते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसको जब तक ऊपर नीचे करना है जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, बिल्कुल तला कढ़ाई का ना छोड़ दे। तो देखिए ये हमारा बिल्कुल बड़े से ड्राई हो गया है। गैस कर देंगे बंद और इसको एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं। बर्तन में निकालने के बाद कुछ देर के लिए इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। इतने हम कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। यहाँ पर ऐड करेंगे हम कुछ अपनी पसंद की सब्जियाँ, आप कुछ भी ले सकते हैं। जैसे मैंने थोड़ी सी यहाँ पर पत्ता गोभी ली है, थोड़ी सी प्याज है, हरी मिर्ची है, शिमला मिर्ची है, थोड़ी सी गाजर कद्दूकस करके लिया, थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है और एक उबला आलू लेके हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर आलू डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। केवल सब्जियों से भी इस स्टफिंग को बना सकते हैं। तो आलू हमने यहाँ पर अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और थोड़ी सी उबली हुई मटर भी ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए। कुछ मसाले ऐड कर देंगे जैसे कुटी हुई मिर्च, थोड़ा सा जीरा पाउडर पिसा हुआ, स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, थोड़ा सा अमचूर पाउडर। आप यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हैं निचोड़ के। एक चुटकी डाली हमने सौंफ यहाँ पर और थोड़ा सा लेंगे हम साबुत धनिया को इस तरीके से हथेली में क्रश करते हुए और थोड़ा सा ही डाला है हमने यहाँ पर पाव भाजी मसाला, आप सांभर मसाला भी डाल सकते हैं, एक चौथाई चम्मच डाला है। सारी चीज़ों को यहाँ पर बढ़िया से मिक्स देते हुए हमने एक स्टफिंग तैयार कर ली है। और चलिए आटा भी हमारे यहाँ पर बढ़िया से ठंडा हो चुका है। इसको अब हम हाथों से बढ़िया सा एक मिक्स दे देंगे। अब सूजी का मिक्सचर है तो थोड़ा मथना तो चाहिए ही, तो इसे जैसे हम आटा लगाते हैं इसी तरीके से मुक्की लगा लगा के इसको थोड़ा सा आटे को स्मूथ कर लेंगे। और ये देखिए आटा हमारा बिल्कुल स्मूथ बनके तैयार हो गया है। तो चलिए अब करना क्या है, इसमें से हम एक इस तरीके का पोर्शन लेंगे और उसको हाथों से थोड़ा सा इस तरीके से फैला के इसकी हम बना लेंगे एक बड़ी सी रोटी। शेप का इसमें कोई भी झंझट नहीं है, बस बड़ी सी रोटी बनानी है, ना ज़्यादा पतली ना ज़्यादा मोटी, मीडियम साइज़ की बनानी है। एक इस तरह की गिलासी या ग्लास लेके हम इसमें से पूरी की शेप की पीसेस कट कर लेंगे इस तरीके से। जितनी एक बार में कट हो जाए आसानी से इतने पीस हम इसमें से निकाल लेंगे।
सूजी फ्रेंड्स सभी के घर में होती है। अगर आप ये नाश्ता इस तरीके से सुबह की जल्दबाजी में बच्चों को बना कर देंगे ना, सच में वो इसको बहुत शौक से खाएंगे। और ये देखिए हमारी इतनी मोटाई वाली पूरी बनके यहाँ पर रेडी हो गई है। कोई बता भी नहीं सकता यह नाश्ता आपने किस चीज़ से बनाया है। तो जो बचा हुआ आटा था उसके भी हम इसी तरीके से पीसेस निकाल लेंगे गिलासी से कट करके। सिर्फ एक कप सूजी का इस्तेमाल करते हुए हमने यहाँ पर पूरा प्लेट भर के देखिए इस तरीके से नाश्ता बना लिया है। अभी इसको फाइनल टच देना बाकी है। उसके लिए हमने यहाँ पर एक तरीके से ये जाली वाली छलनी ले ली है। अगर आपके पास कोई भी जाली वाला बर्तन हो, इस तरीके से आप लेकर उसमें नीचे थोड़ा हल्का सा तेल लगा लें, ग्रीस कर लें और एक एक पीस इस तरीके से इसमें रखते जाएं। एक बार में नहीं आएगा तो आप दो बर्तन में या फिर इसी को ही दोबारा स्लॉट करके ये नाश्ता बना सकते हैं। तो देखिए एक बार में इतने पीसेस आ गए हैं। अब जो हमने स्टफिंग बना के तैयार करी हुई है उसको आप इसके ऊपर इस तरीके से रखते जाएं। जो ये काम मैं अभी इसमें कर कर दिखा रही हूँ आपको, ये काम आप पहले से भी कर कर तैयार करके रख सकते हैं। उसके बाद फिर आप इसको जाली वाली प्लेट में इस तरीके से सेट कर सकते हैं। तो मैंने आपको दिखाने के लिए इसी के अंदर यहाँ पर स्टफिंग इस तरीके से लगाई है। उसके बाद एक एक पीस लेके एक नीचे लगाया है, बीच में स्टफिंग है और दूसरा पीस हम इसके ऊपर रखते जाएंगे। हाथों से हमने थोड़ा स्टफिंग को फैला दिया है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से एक नीचे है और एक ऊपर पीस लगा देंगे। चलते हैं गैस की ओर। गैस पर मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा पानी रख दिया था बॉयल होने के लिए। उसके ऊपर हमें इस जाली वाले बर्तन को रखकर ऊपर से लीड लगाकर कम से कम सात मिनट के लिए हम इसको मीडियम आंच पे अच्छे से उबलने देंगे। ये हमारी स्टीम में अच्छे से देखिए पक चुकी है। सात मिनट हो गए थे, मैंने इसको यहाँ पर ठंडा कर लिया है। और ये देखिए बहुत आसानी से ये हाथ से ही निकल जाएगा क्योंकि हमने नीचे ऑयल की ग्रीसिंग की हुई है, तो ये चिपकेगा बिल्कुल नहीं। अब चाहे तो आप इस नाश्ते को एज it is ऐसे ही कट कर कर खा सकते हैं। अगर आप हेल्दी वे में इस नाश्ते को रखना चाहते हैं, ऑयल का यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहते, ये फिर भी बहुत अच्छा और टेस्टी लगेगा और हेल्दी तो ये है ही। अगर ये नाश्ता बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उनके लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा इसको एक डिफरेंट लुक दे देते हैं। उसके लिए हम करेंगे क्या, एक पैन में थोड़ा सा एक या दो बूंद तेल डाल के इस तरीके से ब्रश से उसे फैला देंगे। आपके पास ब्रश ना हो तो आप किसी भी स्पैचुला वगैरह से भी फैला सकते हैं। और बस हमें इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करना है। इस नाश्ते को हमने इसमें एक एक करके इस तरीके से सेट कर देना है। और उसके बाद कोई चम्मच या फोक लेके इस तरीके से या फिर हाथों से ही बिल्कुल इस तरीके से इसको घुमाते हुए हम नीचे से अच्छे से सेक लेंगे। इससे ये ऊपर नीचे से बढ़िया से क्रिस्प हो जाएंगी और जैसी हमारी टिक्की होती है बिल्कुल वो ही वाला फ्लेवर हमारा इसके अंदर आएगा। या आप इनको मिनी इडली बर्गर भी कह सकते हैं।
सुबह की जल्दबाजी में एक कप सूजी से झटपट बनने वाला नाश्ता है ये फ्रेंड, और ये बच्चों क्या बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगा इस तरीके का नाश्ता है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए बातों बातों में ये हमने दोनों तरफ से अच्छे से सेक कर रेडी कर लिया है। तो आइए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितना प्यारा, यमी और एकदम डिलीशियस लुक आया है। तो अब आप इस नाश्ते को चाहे तो बच्चों के टिफ़िन में दें या सुबह शाम के नाश्ते में बनाएं। वैसे तो बच्चों के टिफ़िन में अगर आप ये नाश्ता देंगे तो बच्चे बिल्कुल टिफ़िन ख़त्म कर कर आएंगे। अगर ये नाश्ते की रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thanks for watching.